नमस्कार दोस्तों, online study kingdom चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि देख रहे होंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर speedy current affairs को कवर किया जा रहा है, जो कि अपडेटेड है फरवरी 2020 से लेकर के 2 जनवरी 2021 तक। तो हम लोग जो है टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रमुख राष्ट्रीय नियुक्तियां और अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां, जो कि आप देख रहे होंगे आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम में जो है ऐसे क्वेश्चंस जो है नियुक्तियों के से जो है बहुत सारे पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो हर शिफ्ट में एक दो क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिल रहे हैं, तो उसी को लेकर के हम लोग देखते हैं आज महत्वपूर्ण टॉपिक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां। ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं प्रमुख राष्ट्रीय नियुक्तियां। आप देख रहे होंगे कि आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम जो चल रहा है उसमें जो है एक दो क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिल रहे हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों से। तो आइए हम लोग देखते हैं। पहला पॉइंट है देश के पहले देश के पहले लोकपाल कौन है? इनका नाम है पिनाकी चंद्र घोष, पीसी घोष। महंत नृत्य गोपाल दास को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट का नया अध्यक्ष जो है इनको बनाया गया है। एसबीआई कार्ड के सीईओ अश्विनी कुमार तिवारी हैं। एसबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुआ था। यूपीएससी लोक सेवा आयोग के जो नए अध्यक्ष हैं इनका नाम है प्रदीप जोशी। यूपीएससी अगर पूछा जाता है कि किस आर्टिकल के तहत अध्यक्ष को जो है नियुक्त किया जाता है, तो आपको याद रखना है आर्टिकल नंबर 316। ठीक है, कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 316 के तहत यूपीएससी के चेयरमैन की नियुक्ति होती है। भारत के चौदहवें जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं इनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन सी आर्टिकल के तहत आते हैं, तो आपको याद रखना आर्टिकल नंबर 148। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एग्जाम में पूछा जा चुका है, 28 दिसंबर को जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ था आरआरबी एनटीपीसी का, कि डीआरडीओ के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है जी सतीश रेड्डी। एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है सीमा सुरक्षा बल that is BSF. तो बीएसएफ के महानिदेशक राकेश अस्थाना हैं। एमडी एवं सीईओ एसबीआई म्यूचुअल फंड के विनय टोन्स हैं। पीएस रानी पसे को सीआरपीएफ का महानिरीक्षक बनाया गया है। अभीक सरकार को PTI that is Press Trust of India का अध्यक्ष बनाया गया है। आप देख रहे हैं कि विनोद कुमार यादव, एक्चुअली यह जो बुक है जो अपडेटेड है वह फरवरी से लेकर के यानी जो लास्ट ईयर 2020 से लेकर के इस साल की 2 जनवरी तक, और जो इनका जो अपॉइंटमेंट हुआ है सीईओ रेलवे बोर्ड के, इनका जो अपॉइंटमेंट हुआ है या 3 जनवरी को हुआ है, ठीक है। तो ये अपडेटेड नहीं है, तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इनके जो नए जो सीईओ बने हैं विनोद कुमार को रिप्लेस करके इनका रिटायरमेंट हो गई है, तो उनका नाम है, आपको याद रखना है, इनका नाम है सुनीत, क्या नाम है? सुनीत शर्मा, ठीक है, सुनीत शर्मा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, चलिए हाँ, आपको मैं यहाँ पर एक पॉइंट और बता देता हूँ, जैसे कि एग्जाम में पूछा जा चुका है कि डीआरडीओ की जो अध्यक्ष हैं वो कौन है, तो जी सतीश रेड्डी। अब यहाँ पे थोड़ा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट और आप याद रख लीजिए कि जो डीआरडीओ है इसकी स्थापना कब हुई थी, अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो डीआरडीओ की जो स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुई थी, ठीक है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वह जो है नई दिल्ली है, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है कि नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक जो है वो कौन है, तो इनका नाम है उषा पांडे। भारत की पहली महिला ambulance driver, most important point, पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर है, इनका नाम है यम वीरलक्ष्मी। फाडा के अध्यक्ष कौन है, तो फाडा के जो अध्यक्ष है इनका नाम है बिंकीश गुलाटी। फाडा का फुल फॉर्म क्या है, तो फाडा का फुल फॉर्म आपको याद रखना है federation of automobile dealer association of India, ठीक है, federation of automobile dealer association of India. FADA की स्थापना कब हुई थी, तो फाडा की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, भारतीय विज्ञापन मानक परिषद। तो भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के अध्यक्ष कौन है, तो सुभाष कामत हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है all India tennis association. All India tennis association की अध्यक्ष अनिल जैन हैं। ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन की स्थापना वर्ष 1920 में हुई थी। कब? मार्च 1920 में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। तो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की जो चेयरमैन है इनका नाम है परेश रावल, ठीक है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की जो स्थापना हुई थी वह वर्ष 1975 ईस्वी में हुई थी। कब? 1975 ईस्वी में। नेक्स्ट पॉइंट, संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है टी एस तिरुमूर्ति। क्या नाम है? टी एस तिरुमूर्ति। यह जो है भारत के जो है अस्थायी प्रतिनिधि हैं, ठीक है।
अब जो है ये है संयुक्त राष्ट्र एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसके बारे में थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। तो जो यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र है, इसकी अध्यक्ष कौन है? तो इसकी अध्यक्ष जो है एंटोनियो गुटरेस हैं। क्या नाम है? एंटोनियो गुटरेस, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है आपको। एंटोनियो गुटरेस जो है वह जो है यूनाइटेड नेशन की जो है अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो आपको इसको याद रखना है। दूसरा बात, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो हुई थी यूनाइटेड नेशन की वह 24 अक्टूबर, कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को, ठीक है। और 50 देशों के हस्ताक्षर होने के साथ भारत भी इसमें शामिल था। तो आपको याद रखना है, यूनाइटेड नेशन की जब स्थापना हो रही थी तो अब इसमें जो है भारत भी एक हस्ताक्षरकर्ता देश रहा। यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यूनाइटेड नेशन का जो मुख्यालय है वह जो है मैनहट्टन टापू, न्यूयॉर्क शहर, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है, ठीक है। तो कहाँ है? न्यूयॉर्क जो है संयुक्त राज्य अमेरिका। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है कौन कौन सी है? तो ऑफिशियल जो लैंग्वेज है वह वर्तमान में अरबी है, चाइनीज़ है, अंग्रेजी है, फ्रांसीसी है और रशियन है और स्पेनी है, ठीक है। तो कितनी है टोटल? तो टोटल जो लैंग्वेज है वह पांच लैंग्वेज है, ठीक है। संचालन बेसिकली जो संचालन भाषा है वहाँ पर जो है यूनाइटेड नेशन की वो इंग्लिश और फ्रांसीसी है। और मुख्यतः जब यूनाइटेड नेशन बन रहा था तो उस समय जो लैंग्वेज थी बेसिकली उन्नीस सौ तिहत्तर में और जो है अरबी और स्पेनी को जोड़ा गया। उसके पहले जो है चीनी, अंग्रेजी और फ्रांसीसी, रशियन अंग्रेजी जो है चार थी, ठीक है। वर्तमान में जो यूनाइटेड नेशन की सदस्य हैं आपको याद रखना है वन नाइन्टी थ्री है, ठीक है। बेसिकली जो यूनाइटेड नेशन है इसका जो उद्देश्य है वह अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाने की सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानव अधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है। इस संस्था की संरचना में आम सभा that is general assembly यानी United Nation General Assembly, United Nation Security Council, United Nation Economic and Social Council है, सेक्रेटरिएट है। तो इस तरह जो है इसमें अंतर्राष्ट्रीय जो है न्यायालय सम्मिलित हैं। जून 2020 में भारत जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इसको भी याद रखना है कि भारत जो है अस्थायी सदस्य चुना गया है दो साल के लिए, ठीक है। कितने साल के लिए? दो साल के लिए। कब से? तो एक जनवरी एक जनवरी 2021 से लेकर के दिसंबर 2022 तक, ठीक है। यानी दो साल के लिए इसको जो है नियुक्त किया गया है अस्थायी सदस्य के तौर पर। इसके पहले भी भारत जो है आठ बार जो है अस्थायी सदस्य रह चुका है, जैसे कि उन्नीस सौ पचास से इक्यावन के बीच में, उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ, बहत्तर से तिहत्तर, सतहत्तर से अठहत्तर, चौरासी से पचासी, इक्यानवे से बानवे और दो हज़ार ग्यारह बारह में भी, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि दो साल के लिए अस्थायी सदस्य चुना गया है वर्ष 2021 से दिसंबर 2022 तक।
अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, ठीक है, तो उसमें जो परमानेंट मेंबर हैं उसमें कौन कौन सी कंट्री है, क्या उसमें इंडिया है, तो आपको याद रखना इंडिया बिल्कुल नहीं है। उसमें जो परमानेंट मेंबर हैं United Nation Security Council, that is संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की पांच जो है परमानेंट मेंबर हैं, ठीक है। रसिया है, याद रखना आपको, रसिया, रसिया है, चाइना है, ठीक है, Russia, China, United Kingdom, US और फ्रांस, ठीक है। तो पांच हैं, याद रखना है आपको, Russia, China, United Kingdom, US और फ्रांस, ये चार जो है वो पांच जो है ये है यूनाइटेड नेशन काउंसिल के जो है परमानेंट मेंबर हैं, भारत नहीं है। तो आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रहे। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के प्रमुख कौन हैं, तो इनका नाम है अनिल धस्माना, ठीक है। क्या नाम है? अनिल धस्माना। ट्राई, ट्राई की अध्यक्ष कौन है, तो ट्राई के अध्यक्ष हैं पी डी वाघेला। और ट्राई की जो स्थापना हुई थी, ट्राई की जो स्थापना हुई थी वह 20 फरवरी, कब? 20 फरवरी वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी को, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी को ट्राई की स्थापना हुई थी। ट्राई का जो हेडक्वार्टर है आपको याद रखना है वह है नई दिल्ली में, ठीक है। यहीं पे ऊपर जो है राष्ट्रीय जो तकनीकी अनुसंधान संगठन, इसकी स्थापना बेसिकली ये जो संगठन है यह रॉ के अंडर में जो है ये विशेष जो है वो टेक्निकल यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करता है। तो इसकी जो प्रमुख है अनिल धस्माना है। अगर पूछा जाता है कि राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वह है नई दिल्ली में, और इसकी स्थापना वर्ष 2004 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है एनएसजी की महानिदेशक कौन है, तो एनएसजी के जो महानिदेशक हैं इनका नाम है एस एस देसवाल। एनएसजी से संबंधित तथ्य अगर पूछा जाता है कि एनएसजी की स्थापना कब हुई थी, तो एनएसजी की स्थापना 22 सितंबर उन्नीस सौ छियासी ईस्वी को हुई थी। कब? 22 सितंबर उन्नीस सौ छियासी, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है एनएसजी का, वो सिंपल सी बात है, वो जो है नई दिल्ली में है, ठीक है। कहाँ है? नई दिल्ली में। इसके जो रीजनल हब्स हैं, रीजनल हब्स की अगर बात की जाएगी तो यह मुंबई, कोलकाता, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई और गांधीनगर गुजरात में है, ठीक है। तो पांच इसकी जो है रीजनल हब हैं, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई और गांधीनगर। सिग्निफिकेंट ऑपरेशन इसकी अगर कुछ सिग्निफिकेंट ऑपरेशन की अगर बात करें एनएसजी जो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, जैसे कि आपका ब्लैक थंडर, ठीक है, अश्वमेध कम्बैट मिशन, इस तरह के जो है जो कि जम्मू कश्मीर में हुआ था, इस तरह इसकी प्रमुख जो है ऑपरेशन रहे हैं।
अगर इसके डायरेक्टर की अगर बात की जाएगी तो इसके जो एनएसजी के जो डायरेक्टर हैं, ठीक है, एनएसजी के जो डायरेक्टर हैं वह कौन है? तो वो है सुरजीत सिंह देसवाल, ठीक है, जो कि आईपीएस है उन्नीस सौ चौरासी के बैच के, ठीक है। तो इन्हीं का नाम है सुरजीत सिंह देसवाल, एस एस देसवाल। मान लो एस एस देसवाल पढ़ के गए हैं, एग्जाम में आ गया सुरजीत सिंह, तो थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना है आपको, इनका फुल नाम है सुरजीत सिंह देसवाल। नेक्स्ट पॉइंट है आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के जो सीईओ हैं ये हैं J Venkataraman. India post payment bank की जो स्थापना हुई थी वह जो है तो स्थापना एक तरह का इसका जो है 30 जनवरी 2017 में रांची झारखंड तथा रायपुर छत्तीसगढ़ में एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। कब? 30 जनवरी 2017 को। कहाँ से? रांची झारखंड तथा रायपुर छत्तीसगढ़ में एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इसको लॉन्च किया गया था। धीरे धीरे आज की तारीख में जो है ये लगभग 650 शाखाओं और नियंत्रक कार्यालयों के साथ संपूर्ण भारत में अपनी सेवाएं जो है यह प्रदान कर रहा है India post payment bank. Bharat सरकार की जो है 100% इक्विटी के साथ संचार मंत्रालय दैट इज कम्युनिकेशन जो मिनिस्ट्री है उसके अंडर में ये आता है और ये डाक विभाग के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई है, ठीक है। तो ये रहा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से कुछ संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। तो इसके सीईओ कौन है? जे वेंकटरामू। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है महानिदेशक नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो। तो इसके जो महानिदेशक हैं वो है यम ए गणपति। कौन है? यम ए गणपति हैं। नेक्स्ट पॉइंट है most important point that is UNESCO में भारत का स्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? विशाल बी शर्मा को। यूनेस्को के बारे में थोड़ा महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म है वह है United Nation, United Nation UNESCO, ठीक है। तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। यूनाइटेड की जो फॉर्मेशन हुआ था, तो यूनाइटेड का जो फॉर्मेशन हुआ था कब हुआ था? वर्ष 1945 में, याद रखना है 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को का फॉर्मेशन हुआ था। यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा रहा है एग्जाम में। तो हेडक्वार्टर जो है वह पेरिस फ्रांस में है। कहाँ पर है? पेरिस फ्रांस में, ठीक है। पेरिस फ्रांस में जो है इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो हेड हैं इस समय वर्तमान में वो है अडुरे अजोली। क्या है? अडुरे अजोले, ठीक है। तो आपको याद रखना है हेडक्वार्टर जो है वह पेरिस फ्रांस में। इसके जो हेड हैं वो है A U A D A D U R E Y, ठीक है, Andre Azoulay, A Z O U L A Y, ठीक है। तो आंद्रे अजोले जो है इसके जो है वो हेड हैं और भारत जो है वर्ष 1946 में इसका सदस्य बना, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ सोलह नवंबर 1945 में। लेकिन जो भारत है इसका अध्यक्ष, इसका जो सदस्य बना है यानी मेंबर जो बना है यूनेस्को का, वह वर्ष 1946 में बना है, ठीक है। तो आपको याद रखना है यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस में, स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। इसके जो हेड हैं वो आंद्रे अजोले हैं और भारत जो है इसका सदस्य वर्ष 1946 ईस्वी में बना है। आपको थोड़ा थोड़ा मैं और चीज़ें बता देता हूँ, खासकर जो वैसे यूपी पी सी एस या यूपीएससी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन थोड़ा आपको याद रखना है क्योंकि कभी कभी डीपली वो कभी कभी जो जीके के क्वेश्चन है थोड़ा डीपली भी पूछ रहे हैं। आने वाले शिफ्ट में थोड़ा कभी कभी टफ बना देते हैं, यानी जो एग्जाम दे के आते बताते हैं कि थोड़ा भाई जीके के जो पोर्शन रहा थोड़ा वो अच्छा खासा रहा, ठीक है। तो आपको याद रखना है जैसे कि अभी यूनेस्को में जो टोटल विश्व विरासत स्थल हैं टोटल, वह जो है तीस जो है वो आपकी सांस्कृतिक है और सात जो है वो नेचुरल हैं, जबकि वन जो है वो मिक्स्ड हैं, ठीक है। तो लेटेस्ट जो आपको याद रखना है जैसे कि उनतालीसवें नंबर पे हो गए, जैसे कि अभी आ, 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 यहाँ पर मध्य प्रदेश में जो है चुने गए हैं, ठीक है, दो। तो जो उनका नाम क्या है? उनका नाम है ओरछा, ठीक है, ओरछा और ग्वालियर, ठीक है। ओरछा और ग्वालियर जो है ये एमपी के जो है प्रस्तावित हैं, ठीक है, सांस्कृतिक विरासत में, ठीक है। तो ये लेटेस्ट है, इसको याद रखना है आपको, ओरछा और ग्वालियर को मध्य प्रदेश के है, ठीक है। बाकी जो तीस हैं आपको याद रखना है कि पहला जो सबसे जो पहला रहा है वह कौन सा रहा है, तो सबसे पहला जो आगरा का किला रहा, ठीक है। सबसे पहला जो सांस्कृतिक विरासत रहा वो आगरा का किला रहा। वर्ष अठारह सौ जो है सॉरी वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में जो है इसको घोषित किया गया था सबसे पहला, ठीक है, आगरा का किला। और लेटेस्ट जो है वो ओरछा एवं ग्वालियर का जो है एमपी का, ठीक है। तो ये तीस सांस्कृतिक यानी इकतीस हो जाएंगे, ओरछा और ग्वालियर को मिलाएंगे आप, ठीक है। सांस्कृतिक तीस है यानी इकतीस हो गए और सात जो है वो प्राकृतिक हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क हो गया, केवलादेव है, मानस है, सुंदरबन नेशनल पार्क है, नंदा देवी फूलों की घाटी, western Ghat great Himalayan national park, इस तरह, ठीक है। ये सारे इतने डीपली पीसेस क्वेश्चन है, ये पूछे नहीं जाएंगे, ठीक है। अगर पूछा जाता है कि काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ, याद रखना है आपको असम में है, केवलादेव राजस्थान है। और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, असम में है। सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो पश्चिम बंगाल है। नंदा देवी और फूलों की घाटी कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है उत्तराखंड है। और वेस्टर्न घाट आप समझ रहे हैं, वेस्टर्न घाट वेस्टर्न घाट है। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क संरक्षण क्षेत्र कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश में है। तो ये सात जो है आपकी नेचुरल साइट्स हैं।
एक मिक्स्ड जो है वो यूनेस्को में शामिल होने वाला जो विरासत स्थल है, इसको याद रखना है। इसका नाम है कंचनजंघा, ठीक है। क्या नाम है? कंचनजंघा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मिक्स जो है विरासत स्थल में आता है ये, और यह जो है सिक्किम में स्थित है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो इसको याद रखना है आपको, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ। तो दिल्ली और डिस्ट्रिक्ट जो क्रिकेट संघ है इसके अध्यक्ष कौन है? रोहन जेटली। भारतीय बैंक संघ आईबीए के अध्यक्ष कौन है? राज किरण राय हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सीआईसी। तो सीआईसी that is मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सीआईसी हो गए, सीबीसी, ये सारी पूछे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। तो सीआईसी कौन है याद रखना है आपको, यशवर्धन कुमार सिंह हैं। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट, तो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? राजीव जलोटा। कौन है? राजीव जलोटा हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ओएनजीसी की विदेश लिमिटेड की एमडी और सीईओ कौन है? यम कौन है? ए के गुप्ता, ए के गुप्ता है। अंतर संसदीय संघ that is IPU, इसकी अध्यक्ष दुर्तेते पचेको है, अभी नाम है, ठीक है। क्या है? दुर्तेतो, दुर्तेते पचेको, किसके? अंतर संघ संघ के, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है Gyanendro Ningombam. Next point HDFC mutual fund की एमडी सीईओ कौन है? नवनीत मुनीत हैं। इंजीनियर इन चीफ भारतीय सेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की अध्यक्ष कौन? वर्षा जोशी हैं। लोकसभा सेक्रेटरिएट महासचिव उत्पल कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। Most important point, latest appointment है ये। सीमा सड़क संगठन, तो सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक कौन है? राजीव चौधरी हैं, ठीक है। FICCI, most important point, FICCI के अध्यक्ष कौन है? उदय शंकर हैं। फिक्की का फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, most important point, ठीक है। फिक्की का फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, भारतीय वाणिज्य महासंघ। इसका हेडक्वार्टर अगर पूछा जाएगा तो फिक्की का हेडक्वार्टर जो है वह नई दिल्ली है, ठीक है, वह नई दिल्ली है। और फिक्की की स्थापना कब हुई थी? तो फिक्की की स्थापना वर्ष 1927 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट है आईटीबीपी। तो आईटीबीपी के जो अतिरिक्त महानिदेशक हैं इनका नाम है Manoj Singh Rawat. Most important point that is ASSOCHAM. तो एसोचैम के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम है विनीत अग्रवाल। एसोचैम के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं।
तो एसोचैम जो है इसकी स्थापना अगर पूछा जाएगा तो एसोचैम की जो स्थापना हुई थी वर्ष 1920 ईस्वी में। कब? वर्ष 1920 ईस्वी में। एसोचैम का फुल फॉर्म अगर पूछा जाता है तो आपको याद रखना है कि एसोचैम का जो फुल फॉर्म है वह है एसोसिएट चैम्बर ऑफ कॉमर्स। क्या है? Associate chamber of commerce and industry of India, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वह नई दिल्ली है। स्थापना वर्ष 1920 है। इसके जो फाउंडर रहे हैं, एसोचैम के फाउंडर रहे हैं डॉक्टर निरंजन हीरानंदानी, ठीक है। और इसके जो चेयरमैन हैं वह है विनीत अग्रवाल, ठीक है। तो ये एसोचैम से थोड़ा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण पॉइंट रहे। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट, अंडमान निकोबार। तो अंडमान निकोबार के डीजीपी जो नियुक्त हुए हैं इनका नाम है सत्येंद्र गर्ग। नेक्स्ट पॉइंट है अध्यक्ष बीसीसीआई चयन समिति की अध्यक्ष चेतन शर्मा हैं। बीसीसीआई की अगर बात की जाए that is board of control for cricket, board of control for cricket in India. तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के जो फाउंडेशन, इसका जो फॉर्मेशन हुआ था यानी फाउंड जब हुआ था तो ये वर्ष 1928 में इसकी स्थापना हुई थी। बीसीसीआई की स्थापना वर्ष 1928 में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है बीसीसीआई का, इसका जो हेडक्वार्टर है वह जो है मुंबई है, ठीक है, वानखेड़े स्टेडियम, ठीक है, तो मुंबई है। और इसके जो अध्यक्ष हैं आपको याद रखना है, ये बीसीसीआई चयन समिति के अध्यक्ष यहाँ पर बात की जा रही है, ये चेतन शर्मा है। जबकि जो इसके अध्यक्ष हैं बीसीसीआई के, ना कि चयन समिति के, तो इनका नाम है सौरभ गांगुली। और उपाध्यक्ष जो है राजीव शुक्ला हैं। और रवि शास्त्री, ठीक है, रवि शास्त्री जो है क्या है, तो बीसीसीआई पुरुष टीम के कोच हैं। जबकि जो इसके जो सेक्रेटरी है वो कौन है, तो बीसीसीआई जो सेक्रेटरी हैं वो जय शाह हैं। कौन है? जय शाह। आप देखे होंगे ये अमित शाह के लड़के, ठीक है, जय शाह हैं। कौन है? जय शाह हैं। और अगर महिला कोच की अगर बात की जाएगी, महिला टीम कोच की, तो इनका नाम है तुषार अरोठे, ठीक है, क्या नाम है? तुषार अरोठे, ठीक है। बाकी पुरुष के कौन है? रवि शास्त्री। चयन समिति के अध्यक्ष आपने देखा है चेतन शर्मा। तो इस तरह जो है बीसीसीआई से थोड़ा महत्वपूर्ण तथ्य रहे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमने जो है महत्वपूर्ण राष्ट्रीय नियुक्तियों को यहाँ पर देखा है। तो जो कि एग्जाम चल रहे हैं, आप देख रहे होंगे आरआरबी एनटीपीसी में जो है राष्ट्रीय नियुक्तियाँ से एक दो क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिल रहे हैं। तो ये जो है वीडियो आपको अच्छे से रिवाइज करना है, ठीक है। और आपको एक बात बता दूं, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल ओ एस के क्या है एट द रेट आप टाइप कीजिए ओ एस के टेलीग्राम, ठीक है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिए, इसकी पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अगर हमारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
Please subscribe my channel and press the bell icon to get new video updates. Thank you.